नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल के आई है कि कर्मचारियों के लिए बहुत बड़ी खबर है। फिर बढ़ेगा कर्मचारियों का वेतन, 18 महीने के बकाया एरियर पर आई नई अपडेट। तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएंगे कि 18 महीने के जो बकाया एरियर है उस पर नई अपडेट क्या आई है। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज़ आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुंच के। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, केंद्र सरकार के 7thpaycommission कर्मचारियों के लिए एक अच्छी खबर है। महंगाई भत्ते को 1 जुलाई से बढ़ाकर इकतीस फीसदी करने के बाद अब सरकार अपने कर्मचारियों को 4 महीने का डीए देगी। 18 महीने से लंबी डीए बकाया जारी रखने के निर्णय की घोषणा अभी नहीं की गई है, लेकिन जल्द होने वाली है। उम्मीद जताई जा रही है कि क्रिसमस या नए साल से पहले दिसंबर में केंद्रीय कर्मचारियों के डीए बकाया पर फैसला हो सकता है। 7thpaycommission के तहत केंद्र सरकार ने अपने कर्मचारियों के 31% डीए के अलावा कई तरह के लाभ प्रदान किए हैं। नेशनल काउंसिल ऑफ जेसीएम के सचिव शिव गोपाल मिश्रा ने कहा है कि परिषद ने संसार सरकार के सामने मांग की है कि डीए बहाल करते हुए 18 माह से लंबी डीए एरियर का भुगतान जल्द ही किया जाएगा। उम्मीद है कि दिसंबर में डीए बकाया के मामले पर कैबिनेट सचिव से चर्चा हो सकती है। वित्त मंत्रालय, कार्मिक एवं प्रशिक्षण विभाग और व्यय विभाग के कर्मचारियों के साथ संयुक्त सलाहकार तंत्र जल्द ही बैठक होगी। इसमें डीए एरियर के एक मुफ्त भुगतान पर चर्चा होने की संभावना है। नेशनल काउंसिल जेसीएम के सचिव शिव गोपाल मिश्रा के मुताबिक लेवल 1 के कर्मचारियों का डीए बकाया ग्यारह हजार आठ सौ अस्सी रुपये से सैंतीस हजार रुपये के बीच में होगा। वहीं लेवल 13 के कर्मचारियों को एक लाख चौवालीस हजार दो सौ रुपये से दो लाख अठारह हजार दो सौ रुपये डीए एरियर के तौर पर मिलेगा। संसद के मानसून सत्र में केंद्र सरकार ने स्पष्ट किया कि महंगाई भत्ता बहाल किया जा रहा है। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।